Hi everyone, this is Arpita. You guys have that one common question कि आपका CUET के बाद एडमिशन कैसे होगा। ऑल्दो मैंने कुछ टाइम पहले ही एक डिटेल्ड एडमिशन प्रोसीजर आपके लिए अपलोड कर दिया था इसी चैनल पे, बट इसमें इस बार से कुछ चेंजेस होंगे। रिसेंटली इस न्यूज़ के अकॉर्डिंग अब आपके लिए एक कॉमन पोर्टल बनाया जाएगा जिससे आप किसी भी यूनिवर्सिटी या कॉलेज में एडमिशन ले सकते हो जो भी आपकी CUET में पार्टिसिपेट कर रही हैं। अब आप ये सोच रहे होंगे कि कॉमन पोर्टल क्या है, ये कैसे वर्क करेगा, हमारे लिए कैसे यूजफुल है। तो देखो, पहले क्या होता था, जिस भी यूनिवर्सिटी या कॉलेज में आपको एडमिशन लेना है तो रिजल्ट आने के बाद आपको उनके पोर्टल में इंडिविजुअल रजिस्टर करना पड़ता था। मान लो आपके तीन चार प्रेफरेंसेस हैं कि पहली प्रेफरेंस ड्यू है, then B H U, then J N U, कुछ भी है, तो आप सभी के लिए फॉर्म फिल करते, आपको सब में अपना टाइम इन्वेस्ट करना पड़ता, सबकी काउंसलिंग राउंड में बैठना पड़ता, सबके लिए रजिस्ट्रेशन फ़ी देनी पड़ती। बट कॉमन पोर्टल आ जाएगा तो आपको बस एक जगह रजिस्ट्रेशन करना है, एक बार फी देनी है, एक बार टाइम इन्वेस्ट करना है। पहले ना यूनिवर्सिटीज़ के टाइम बहुत क्लैश करते थे, किसी का पहले काउंसलिंग हो रही है, किसी की बाद में हो रही है। मान लो आपने बी एच यू में एडमिशन ले लिया, सारी फीस वगैरह दे दी, देन आपने जब डी यू में करा तो आपके डी यू में भी सीट रिजर्व हो गई। अब वहाँ पे विड्रॉ करने का टाइम निकल गया, आपकी फीस भी गई, किसी की सीट भी गई, और मे भी आपके साथ भी यही हो कभी फ्यूचर में। तो इसलिए कॉमन पोर्टल पे बात आई है। अब यहाँ पे बस आपको एक बार ही करना है एंड एक टाइम पे ही सब कुछ हो जाएगा, तो आपको भी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करने की ज़रूरत नहीं है, अपना टाइम भी, मनी भी, सब कुछ। अगर ये चीज़ हो जाती है तो ये बहुत अच्छी चीज़ है, क्योंकि अभी पांच यूनिवर्सिटीज़ इसे ट्राई कर रही हैं। अगर ये वर्क कर जाता है एंड सब कुछ अच्छे से हो जाता है तो शायद आपके लिए इसी साल से ये कॉमन पोर्टल आ जाए। अगर कॉमन पोर्टल आ भी जाता है एंड उसके बाद क्या करना है उसके लिए भी मैं यहीं पे आपको सब कुछ बताऊंगी, तो आप ये चैनल सब्सक्राइब कर लेना। अगर आपका कोई भी डाउट है, आपको कुछ भी पूछना है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो या फिर आप मुझसे इंस्टा पे भी पूछ सकते हो। आई होप आपको इस वीडियो से काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिली होगी। अगर मिली है then like, share, subscribe. Bye.